हर्याना के यमनानगर में एक छातर को गोली मार दी गई, इस वारदात को कार सवार बदमाशों ने अंजाम दिया है आपको बता दे कि कुरुशेत्र यमना नगर स्टेट हाइवे पर जोडिया गुर्दवारे के पास कार सवार बदमाशों ने एक सोला वर्षिये बालक को गोली मार दी गोली बालक के पेट में लगी है उसका दोस्त बाइक पर ही उसे सिविल अस्पताल लेकर पहुचा वहाँ डोक्टर ने गोली लगने की पुष्ची करते हुए उसे पीजी आई रैफर कर दिया हालाकि बाद में परिवार के लोग उसे जगादरी के प्राइवेट अस्पताल में ले गए जहां उसका इलाज चल रहा है गोली चातर के पेट में फसी हुई है सुचना मिलते ही पुलिस मोके पर पहुंची और जांच में जुट गई चातर का कहना है कि गोली किसने मारी उसे नहीं पता क्योंकि कार सवार ने गोली मारते हुए कार का शीशा एक बार नीचे किया और शीशे पर जाली लगी हुई थी वहीं से बदमाश ने गोली चलाई वह उसका चेहरा नहीं देख पाया चातर दस्वी कक्षा का है वीना नगर कैम्प निवासी घाय लितिन के अनुसार वह अपने दोस्त भानू परताप के साथ बाइक पर मंडेबरी आ रहा था जब वे जोडियां गुर्दुआरे के पास पहुचे तो एक I-20 कार में सवार यूवक ने उस पर गोली चला दी गोली उसके पेट में जा लगी कार सवार महां से फरार हो गए कार पर नमबर भी नहीं था उसका दोस्त उसे अस्पतार लेकर गया जाच अधिकारी सब इंस्पेक्टर पर मोध वालिया ने बताया कि इस मामले में शिकायत के अधार पर हत्या के परियास और आम से एक्ट्व में केस दर्ज कर लिया गया है सिस्टीवी कैमरे खंगाले जा रहे हैं ताकि बदमाशों का पता चल सके यहां आपको बता दे कि बढ़ती वारदातों को लेकर लोगों में दहशत का महोल है अभी कुछ दिनों पहले जगाधरी की अमर पूरी कालोनी में फिरोती ना देने पर बदमाशों ने गोलिया चलाई वही कुछ दिन पहले कारोबाली रगुनात की गोली मारकर हत्या करती गई इस तरह से हर दिन शहर में वार्दाते हो रहे हैं इस से विपारी से लेकर आम आत्मी जरा हुआ है आगे सामने आएगा उसके हिसाब से कार्वी के लिए ऐसे ही लेटेश को बरेपाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारी चैनल को लाइप, शेर और सब्सक्राइब करें धन्यवाद जबी बैंकवेट्स लाइ हैं इंकरिडि़ल मारिज पलास, राजगराना आगे सामने लाज़ा को बारी से लाज़ा आइख, जोती गार्दन झाल झाल